और अगर दोनों देशों के बीच बातचीत नहीं होती है तो इसके थमने के आसार भी नजर नहीं आ रहे हैं। चीज़ परवरी को यौरप के कई देश उक्रेन के साथ आकर खड़े हो गए। रूस पर कई प्रतिबंद लगा दिये गए। जिस वज़े से दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी और ताकतवर सेना का तमगा पाने वाली रूस की सेना को कीव से खाली हाथ ही लोटना आलनकि रूस ने इसके बाद मारियोपुल पर कबजा कर लिया फिर बुचा नरसनहार ने सब को हिला कर रख दिया। दौनबास को पाने के लिए भी रूस की सेना ने अपनी पूरी टाकत लगा दी। अब सेवरो दोनेस्ट को हत्याने में रूस जुटा है जबकि जिलिंसक आमने सामने की जंग में दुश्मनों पर रॉकेटों की बारिश करते दिखाई दिया। यूक्रेन ने दावा किया कि इस हमले में उसने रूस को भारी नुकसान पहुचाया। और पुतिन की फौज को उस इलाके से पीछे अटने पर मजबूर कर दिया। जो वीडियो सामन दिया। यूक्रेन की सैनिक यहीं नहीं रुके। उन्होंने मौटर का इस्तमाल कर रूस की सेना को पीछे ख़देड दिया। दावा किया गया कि इस जोड़दार हमले में रूस की सेना को भारी नुकसान हुआ जिसमें उसके कई सैनिकों की मौत हो गई। वहीं डुनेस्क में रूस के जोड़दार हमलों का जवाब देने के लिए यूक्रेन की सेना ने भी पलटवार किया। यूक्रेन के पूरवी हिससे डॉनबास का वो इलाका है जहां इन दिनों भीशन जंग छड़ी है। और इस पर पूरी तरह कबजा करने के लिए पुतिन की सेना एडी चोटी का जोर लगा रही है। इस बार यूक्रेन की सेना ने पुतिन की पूज को अपने रास्ते से पूरी तरह अटाने की ठानी है। वो रूस के सेनिकों के खात्मे पर उतारू है। इसलिए डूनेस्क में जगा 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 ज़लिंस्की के फौजीों ने जमीन खोटकर वहां बारूदी सुरंगे बिचा दी है। ताकि जैसे ही दुश्मन की लोग वहां से गुजरें उनका दुनिया से अस्तित्व ही खत्म हो जाए। ये काम वहां बहुत तेजी से जारी है क्योंकि यूक्रेन ये नहीं चाहता कि रूस को उसके एक और अलाके पर कब्जा करने का मौका मिल जाए। और उसे अपने हिस्से की जमीन का एक बार फिर बटवारा करना पड़े। ऐसे में जिलन्सकी के फौजी आर पार की लड़ाई को तयार बैठे। जो तस्वीरें वहां से सामने आई उनमें यूक्रेन के सैनिक टैंकों से गोलाबारी करते दिखाई दिये। ऐसा माना जा रहा है कि चौथे महीने में एंट्री ले रही इस जंग की दिशा अब डॉनबास की लडाई तै करेगी। अगर इस पर कबजा करने में रूस कामयाब हो गया तो यूक्रेन को नुकसान सिर्फ जमीन का ही नहीं होगा बलकि वो अपने सबसे सक्षम सैनिबलों के बड़े हिस्से को भी खो देगा। जिससे रूस के लिए और बड़ा इलाका हत्याने और कीव को अपनी शर्तों पर चलाने का रास्ता खुल जाएगा। पश्चमी मीडिया में दावा किया गया कि पुतिन के सैनिकों ने उनके खिलाफ विद्रो कर दिया है जिसकी वज़े से उनका यूक्रेन पर खबजा करने का प्लान फेल हो सकता है। बिटन की वेबसाइट एक्सप्रेस के मुताबिक पुतिन की सैनिक ही युद्ध में हिस्सा लेना चाहता है। बाकी सब यूक्रेन की फौज से घवरा चुके हैं और अब उनसे लड़ने से कतरा रहें। बिटन की वेबसाइट ने ये दावा एक फोन रिकॉर्डिंग के आधार पर किया। उसके मुताबिक SBU नाम के एक टेलिग्राम चैनल ने एक रूसी सैनिक की बाच्चित रिकॉर्ड की है। जिसमें वो अपनी पतनी को ये बताता सुनाई पड़ा कि रूस के सैनिक किसी भी हाल में यूक्रेन जाने को तयार ही नहीं है। खौफ खा रहे हैं। इसकी दो वज़े हैं। पहली वज़ा ये है कि ओलांद 1809 से 1917 तक रूसी सामराज्य का हिस्सा था। लेकिन 1856 में वहां से सेना हटा ली गई थी। इसके बाद 1917 में फिनलेंड रूसी सामराज्य से आजाद हो गया था। और 1921 में उलांद द्वीब पर उसका कंट्रोल हो गया। और यही वज़े है कि रूस करीब 1.500 साल बाद एक बार फिर इस द्वीब पर कबज़ा जमाने की कोशिश कर सकता है। और दावा किया जा रहा है कि उलांद द्वीब पर कबज़ा जमाने के लिए पुतिन की सेना कभी कूच कर सकती है। लेकिन द्वीब पर कबज़े की सिर्फ यही एक वज़े नहीं है बलकि पुतिन फिनलेंड के नेटो में जाने की जिद से भी नाराज है। क्योंकि फिनलेंड रूस का पड़ोसी देश है और पुतिन के कई बार धमकाने के बाद भी फिनलेंड नेटो का सदस्य से बनने के लिए आड़ा है। के लिए अपनी सेना भीज सकता है। इस दूइप पर करीब 30,000 से ज्यादा लोग रहते हैं। रूस से बढ़ते खत्रे को देखते हुए इसी महीने के पहले हफते में वहां एक सर्वे कराया गया था जिसमें करीब 58 प्रतिशत लोगों ने वहां मिलिटरी बेस बनाने के लिए हामिबरी थी। दुनिया में चल रहे अनाज संकट को दूर करने के लिए अमेरिका समेत यॉरप के कुछ देशों ने मिलकर पुतिन के फ्लैन को फेल करने की तैयारी कर लिए वाना जा रहा है कि युद्ध की वज़े से यूकरेन में खरीब 2 करोड टन अनाज फसा हुआ है जो रूस की वज़े से दुनिया के दूसरे देशों तक नहीं पहुंच पा रहा है क्योंकि यूकरेन काला सागर के जिस रास्ते अनाज का निर्यात करता है वहां रूस के जंगी जहाजों और पंडुब्वियों ने पूरी तरह से किले बंदी कर रखी है जिसके वज़े से वहां से गुजरने वाले तमाम जहाज फसे हुए है दरजनों देश ऐसे हैं जहां इसका बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है हाला कि दुनिया को अनाज संकट से निकालने के लिए कुछ दिन पहले इटली के प्रधान मंतरी ने रूसी राष्टपती पुतिन के साथ बैठक भी की थी लेकिन इस बैठक के दौरान रूस ने ये साफ कर दिया था कि वो काला सागर से अनाज का निरियात तभी होने देगा जब पश्चिमी देश उस पर लगे सारे प्रतिबंद हटा देंगे मतलब ये कि रूस काला सागर में अपनी ताकत के दम पर पश्चिमी देशों को जुकाने में जुटा है असल में यूकरेन दुनिया के कई देशों को गेहों के साथ कई दूसरे अनाज भी बेचता है जिन में यूरपीय देशों के अलावा अफरीका और मध्ध हेषया के कई देश भी शामिल है यूएन के खाद्य और क्रिशी संगठन के मताबिक यूक्रेन दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा गेहू निर्यात करने वाला देश है और दुनिया के बाजार में उसकी इससेदारी खरीब 10 प्रतिशत है इसके लावा यूक्रेन मक्का और सूरज मुखी का तेल भी बड़े प्यमाने पर दूसरे देशों को बेचता है लेकिन उसके तमाम बंदर गाहों पर रूस का कबजा है और इसी वज़े से अनाज की सप्लाई ठप है और अगर जंग ऐसे ही चलती रही तो दुनिया भर में 81 करोड से ज्यादा लोगों के सामने भूकों मरने की नौमत आ जाएगी क्योंकि कुछ अंतराश्ट्री एजिंसियों का मानना है कि कई देशों में गेहूं का स्टॉक खत्म होने के गगार पर है युक्रेन ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके सैनिक गोली बारी करते दिखे जेलिंस्की की फॉज ने दावा किया कि उसके जवान लुहांस्क में रूसी सेना से बरावरी का मुकाबला कर रहा है और जो वीडियो सामने आया उसमें युक्रेन का एक सैनिक रूसी फॉज पर हमले की तैयारी करता नजर आया जंगल के बीच बने अपने ठिकाने से सैनिक ने पहले राइफल निकाली और फिर रूस की सेना पर जोरदार हमला कर दिया रूस ने भी युक्रेन पर हमले जारी रखे और युक्रेन के सैनिकों को निशाना बना कर कई राउंड फाइरिंग की जिसके बाद पूरा इलाका गोलियों की तर-तरा हट से गूंज उठा रूस के हमले से बचने के लिए युक्रेन के जवान जमीन के अंदर बने अपने ठिकानों में वापस जाते नजर आए युक्रेन का दावा है कि लुहांस के कई इलाकों में उसके फौजी रूसी सेना से बराबरी का मुकाबला कर रहे हैं उदर रूस ने आक्टिक महासागर में मौझूद एक द्वीप पर अपने बंद पड़े मिलिटरी एरपोर्ट को दोबारा बनाने की तयारी शुरू कर दिये मानने जा रहा है कि पुतिन ने भविश्य में होने वाली जंग के लिए बड़ा प्लान बनाया जिसके देद रूस आक्टिक के उस मिलिटरी एरपोर्ट को दोबारा शुरू करना चाहता है जिसे 1998 में ही बंद कर दिया गया था लेकिन खबर है कि पुतिन इस एरपोर्ट को बना कर एक वार फिर वहां अपनी सेना तैनात करने की तयारी में बताया कि रूस की योजना 2030 तक इस काम को पूरा कर लेने की है और इस काम में इसलिए देरी होगी क्योंकि इतने दिनों से बंद पड़े होने की वज़े से ये मिलिटरी एरपोर्ट पूरी तरह बरबाद हो चुका है असल में आक्टिक महसागर के किनारे छे देश हैं जिन में रूस, कैनडा, अमेरिका, डेनमाक, नौवे और आइसलिंड शामिल हैं यूकरेन पर हमले के बाद से ही रूस ने आक्टिक सेर्कल के आसपास अपनी पौज की तैनाती बढ़ा दी थी रूस के इस कदम ने अमेरिका और कैनडा के साथ नौवे को भी बहुत ज़्यादा परिशान कर दिया थी यूकरेन ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके जवान रूसी सेनिकों के गुप्त ठिकाने को तबाह करते दिखाए दिये यूकरेन ने दावा किया कि पुतिन के सेनिकों ने रहाइशी इलाके से कुछ दूरी पर छिपने के लिए ठिकाने बनाये थे जिन पर यूकरेन की फौज ने ताबर तोड हमले कर बरबाद कर दिया जो वीडियो जारी किया गया है उसमें बड़े से फार्म में रूस के सेनिकों का ठिकाना दिखा जिसमें कई ट्रक और ट्रैक्टर नज़र आए यूकरेन ने ठिकाने को निशाना बना कर ताबर तोड हमले किये और उसे तबाह कर दिया हमला इतना जोरदार था कि वहां काफी देर तक आग के साथ काले धुएं का गुबार उटता दिखाई दिया यूकरेन ने आरोब लगाया कि इस खुफिया ठिकाने पर कई रूसी सेनिक चिपे थे जो रहाइशी इलाके पर हमले की फिराक में थे महीं पोतिन के समर्थक कही जाने वाले हंगरी में यूकरेन की एक बॉक्सर ने बॉर्णिमिस्टा अंतराश्टिय मुक्यबाजी प्रतियोगिता में यूकरेन की सेना की स्पेशल यूनिट अजोव रेजिमेंट का जंडा लेरा दिया दियाना पत्रेन को नाम की ये 16 साल की बॉक्सर प्रतियोगिता में दूसरे नंबर पर रही जिसे जब मेडल पहनाने की बारी आई तो वो पोडियम पर अजोव रेजिमेंट का जंडा लेकर खड़ी हो गए अजोव रेजिमेंट यूक्रेन की फॉज की वो स्पेशल यूनिट है जिसकी वज़े से मारियोपुल में अजोव स्थाल स्टील प्लांट पर कबजा करने के लिए रूस को करीब डेड़ महीने तक भीशन जंग लड़नी पड़ी थी माना जा रहा है कि वो बॉक्सर अजोव रेजिमेंट के उनी सेनिकों को सलामी देना चाहती थी जिरोंने मारियोपुल को बचाने के लिए अपनी जान ज्हुक दी दी जबकि प्रतियोगिता के आयोजकों ने इसके लिए उसे टोका जो तस्वीरें सामने आए उनमें दिखा कि दियाना पत्रयनकों ने जैसे ही युक्रेन का जंडा लेराया जिस पर अजोव रेजिमेंट का चिन बना हुआ था तभी वहां प्रतियोगिता की एक आयोजक आई और उसे ऐसा करने से रोकना चाहा लेकिन दियाना नहीं मानी उसने जंडे को फिर लेराया एसे में वो महिला फिर उसके पास महुची और उसे जंडा लेराने से मना किया इसके बाद दियाना पत्रयनकों ने जंडे को अपने एक हाथ पर रख लिया आलकि जंडा लेराते उदर Eurasian Times नाम की वेबसाइट ने दावा किया कि रूस और चीन पर निर्भरता कम करने के लिए अमेरिका ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है और इसके लिए अमेरिका एक कानून भी लाने जा रहा एसा इसलिए क्योंकि यूक्रेन में चल रही जंग के बीज भी अमेरिका रूस से टाइटेनियम और चीन से एंटिमनी का कारोबार कर रहा और ये तब है जब यूक्रेन में भीशन जंग चड़ी हुई है जिसमें अमेरिका और यूरप के देश जिलन्सकी के साथ खड़े हैं और दूसरे गुट में रूस के साथ चीन खड़ा है 24 वरवरी को जंग शुरू होते ही पुतिन की सेना से मकाबला करने के लिए पश्चिमी देश यूक्रेन को खतरनाक और घातक हत्यारों की सप्लाई भी कर रहे हैं करें पुतिन को घुट्नों पर लाने के लिए पश्चिमी देशों ने रूस पर कई तरह के प्रतिबंद तक लगा दि यहां तक कि यूरप के कई देशों ने रूस से गैस और तेल तक खरीदना बंद कर दिया लेकिन और कुछ रोज पहले पश्चिमी मीडिया ने यॉरप के तमाम देशों को युक्रेन युद्ध के लिए गुनेगा ठेराया एक वीडियो संदेश में उन्होंने जंग के बीच रूस से तेल खरीदने वाले देशों को आड़े हाथ लिया अपने वीडियो मेसेज में आनल शॉर्जनेगर काफी भावुक दिखे उन्होंने जंग के बीच रूस से तेल खरीदने वाले यॉरप के देशों को जम कर कोसा आनल शॉर्जनेगर ने यॉक्रेन में हो रही भीचन तबाही पर चिंता जताई और यॉरप के देशों से रूस से तेल ना खरीदने के अपील की उन्होंने साफ किया कि रूस को तेल नहीं खरीद कर ही सबक सिखाय जा सकता है आनल ने रूस से तेल खरीदने वाले देशों से नाराज़गी जताई आनल शॉर्जनेगर ने यॉक्रेन यॉद्ध को मानवता के लिए खतरा बताते हुए यॉरप के देशों से एक जुट होने की भी अपील की उदर यॉक्रेन से चड़ी जंग के बीच रूस के पड़ोसी देश एस्टोनिया में भी सेना ने मुश्किल हालाज से ने पटने की तयारी की बताया गया कि ये एस्टोनिया की सेना का सालाना युद्ध भ्यास था जो वहाँ के शहर वरू में शुरू हुआ जहां उसकी सेना के जवानों ने अपने जोहर दिखाए जिसके लिए वहां के एक जंगल को चुना गया वहां एस्टोनिया की फौज की टुकडी जोड़दार गोलियां बरसाती नजर आए बता गया कि इस सैन्य ड्रिल में उन्हें एक घर में चिपे दुश्मन से निपटने की ट्रेनिंग दी गई जिसके लिए उन्हें दो हिस्सों में बाटा गया एक टुकडी खुफिया तरीके से उस घर में घुसने का रास्ता तलाश दिखी तो दूसरी ने उन्हें कवर पायर देने के लिए गोलियों का जवाब गोलियों से दिया इस दौरान दूसरी तरफ के लोगों का ध्यान बटकाने के लिए वहाँ टैंक भी गरश्ता दिखाई दिया वहीं इस पूरी ड्रिल पर इस्तोनिया की वायो सेना का एक लड़ा को विमान हर वक्त नजर बनाए रहा